जय माता दी दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। दोस्तों, साल 2024 में किस दिन पड़ेगी धनतेरस, छोटी दिवाली, दिवाली, गोवर्धन पूजा और भाई दूज? आज की इस वीडियो में हम आपको साल 2024 में पंच दिवसीय दिवाली के त्योहार की डेट बताएंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर अभी तक आपने gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, दिवाली पांच दिवसीय पर्व है जो कि धनतेरस, छोटी दिवाली, दिवाली, गोवर्धन पूजा और भाई दूज, जो कि धनतेरस से शुरू होकर भाई दूज पर संपन्न होता है। पांच दिवसीय पर्व में धनतेरस, छोटी दिवाली, दिवाली, गोवर्धन पूजा और भाई दूज होता है। पांच दिवसीय दिवाली का पर्व कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। दीपावली को दीप उत्सव के नाम से जाना जाता है। साल 2024 में दिवाली के पर्व में दो तिथि पड़ रही है। साल 2024 में लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि दिवाली का पर्व 31 अक्टूबर को मनाया जाएगा या 1 नवंबर को मनाया जाएगा। आपको बता दें, पांच दिवसीय पर्व की शुरुआत 29 अक्टूबर 2024 धनतेरस से होगी। जो 29 अक्टूबर को धनतेरस का त्योहार मनाया जाएगा। इसे धन त्रयोदशी भी कहते हैं। इस दिन यम के नाम का दिया जलाया जाता है। काली चौदस या छोटी दिवाली या नरक चतुर्दशी 30 अक्टूबर 2024 के दिन होगा। अमावस्या तिथि 31 अक्टूबर को पड़ रही है। अमावस्या तिथि की शुरुआत तीन बजकर पचपन मिनट पे हो जाएगी, जो कि एक नवंबर को शाम छह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। ऐसे में दीपावली का त्योहार दो दिन मना सकते हैं, 31 अक्टूबर को भी और 1 नवंबर को ही। वहीं गोवर्धन पूजा 2 नवंबर को होगा और भाई दूज का त्योहार 3 नवंबर को मनाया जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार मैंने आपको बताया कि साल 2024 में पांच दिन चलने वाला यह पर्व 29 अक्टूबर से शुरू होगा और 3 नवंबर तक चलेगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.